नमस्कार, Newstrack के वाई फैक्टर में आपका स्वागत है। मैं हूं योगेश मिश्र। जनसंख्या किसी देश के लिए सिर्फ समस्या नहीं हो सकती है। यह बात इन दिनों दुनिया के सबसे अधिक जनसंख्या वाले देश चीन और दूसरे नंबर के जनसंख्या वाले देश भारत को भी एहसास होने लगी है। निरंतर गिरती जन्म दर ने इन देशों को चिंता में डाल रखा और दुनिया के तमाम देश इसके शिकार हैं। जनसंख्या यानी श्रम बल को बढ़ाने के लिए निरंतर कोशिश कर रहे हैं। यूरोपीय संघ के देश finland में इन दिनों जनसंख्या को लेकर के सबसे ज़्यादा परेशानी देखी जा सकती है। 55 लाख की आबादी वाले finland में श्रमिक शक्ति को 2030 तक दुगना करने के लिए सरकार ने ढेर सारी योजनाएं चला रखी हैं। विदेशी श्रमिकों की संख्या को दुगना करने के उद्देश्य से प्रवासियों को लुभाने के लिए हर संभव प्रयास finland कर रहा है। finland में प्रजनन दर प्रति महिला 1.4 बच्चे है, जो यूरोपीय संघ में सबसे कम दरों में से एक है। सोशल मीडिया पर finland द्वारा जारी एक प्रचार वीडियो में फिनिश राजधानी हेलसिंकी को अत्याधुनिक व्यवसाय, एक सहयोगी कार्य संस्कृति, परिवहन में कम समय और तनाव मुक्त जिंदगी की पेशकश के रूप में बताया गया है। finland में प्रवासियों को आकर्षित करने के लिए 90 डे फिन नाम का एक कार्यक्रम चलाया जाता है, जिसके तहत किसी भी देश का कोई भी नागरिक finland में जाकर के finland के वासियों के घर में 90 दिन तक रह सकता है। 90 दिनों के लिए फिनिश लोगों के घर में रहकर वहां की जिंदगी का अनुभव कर सकता है। वे गहन नेटवर्किंग और व्यक्तिगत प्रोजेक्ट फॉलोअप में भाग ले सकते हैं। जंगल में जामुन की कटाई या स्थानीय व्यंजनों की खोज जैसे सांस्कृतिक भ्रमण भी कर सकते हैं। 2021 और 2022 में मनाए गए फिन 90 डेज के कार्यक्रम में शिरकत करने वाले आधे से अधिक लोगों ने finland में बसना स्वीकार कर लिया है। हेलसिंकी पार्टनर्स की रिपोर्ट यह बताती है कि यह आयोजन बहुत ही सफल रहा है। 2023 संस्करण के लिए भर्ती अभियान आने वाले हफ्तों में शुरू होगा। finland की जनसंख्या 2034 तक घटने की राह पर है। देश में लगातार बीते 4 सालों से 50,000 बच्चों का ही केवल जन्म हो पा रहा है। स्टैटिस्टिका finland की एक रिपोर्ट के अनुसार पूर्वानुमान बताता कि समग्र जीवन में अनुमानित वृद्धि के बावजूद प्रत्याशा कामकाजी उम्र की आबादी, जो फिलहाल finland की कुल आबादी का 62% है, यह 2040 तक घटकर 60% और 2067 तक घटकर 57% रह जाएगी। 2030 तक फिनिश सरकार आगमन की संख्या को दुगुना करने के लक्ष्य के साथ 50,000 लोगों को आकर्षित करने का इरादा रखती है। सरकार की योजना है कि 2030 के बाद हर साल 10,000 लोग finland में बसने का फैसला कर लें, यानी finland की आबादी में दस हजार नए लोग जुड़ सकें। अर्थव्यवस्था और श्रम मंत्रालय के प्रवासन विभाग के अनुसार finland अंतर्राष्ट्रीय छात्रों की संख्या को तीन गुना करना चाहता है। विभाग के अनुसार जनसंख्या वृद्धि विशेष रूप से आप्रवासन पर आधारित है। अपनी अर्थव्यवस्था को बनाए रखने और अपने सामाजिक मॉडल को बचाए रखने के लिए विदेशी प्रतिभाओं को आकर्षित करने की आवश्यकता है। यह व्यापारिक पक्ष पर हेलसिंकी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के निदेशक पिया पिकारिनेन का कहना है कि इकहत्तर फीसदी कंपनियों ने कम श्रम शक्ति की शिकायत उनसे की है। कंपनियों को सभी स्तरों पर पेशेवरों को खोजने में कठिनाई महसूस हो रही है। प्रौद्योगिकी, वाणिज्य, प्रशासन, सूचना और प्रौद्योगिकी, डेटा के क्षेत्र में हमारी प्रमुख जरूरतें हैं। सार्वजनिक क्षेत्र में किंडरगार्टन कर्मचारियों और नर्सों की तत्काल आवश्यकता है। उद्योग, निर्माण, कृषि और मैनुअल ट्रेड भी मांग में है। इन सबको ध्यान में रखते हुए finland सरकार ने त्वरित अप्रवास स्कीमें शुरू की हैं। सरकार के नए नियमों के मुताबिक जून बीस सौ बाईस से चौदह दिन के अंदर कोई भी आदमी अगर finland में रहना चाहता है तो वहाँ पर रहने का अधिकार और कागजात उसे मिल जाएंगे। मार्च तेईस तक finland आवेदकों को संसाधित करने के लिए अधिकतम एक महीने का लक्ष्य बना रहा है। व्यक्तियों और परिवारों के लिए समान रूप से आप्रवासियों के आवेदन के निपटाने को आसान बनाने के लिए finland में एक सिस्टम बनाया गया है जिसे इंटरनेशनल हाउस हेलसिंकी कहा जाता है। इस इंटरनेशनल हाउस में finland में प्रवास करने की सारी औपचारिकताएं एक ही जगह पर पूरी कर दी जाती हैं। निवास, परमिट, व्यक्तिगत पहचान संख्या, सामाजिक सुरक्षा कवरेज, नौकरी चाहने वाले के रूप में पंजीकरण, सब कुछ एक ही छत के नीचे लाया गया है। देखना है कि finland अपने यहाँ निरंतर घट रही जनसंख्या को नियंत्रित करने में कैसे कामयाब होता है। यह समस्या अब वैश्विक स्तर पर है। हो सकता है पचपन लाख वाली आबादी के finland से सबक लेने के बाद कुछ और देश अपने यहाँ जनसंख्या बढ़ाने और कार्य बल के बढ़ोतरी में कामयाब हो सकें। इस बार इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए सवाल पर नए ढंग से बात करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।